असलाम अलेकूम गाइज आई होप सारे खेर खेर अचे होगे अभी एक न्यू विलोग इस्टार करते हैं सो वेलकम बेक तू दी न्यू विलोग वियोर्ज अभी में आया हूँ एक कदीमी दर्गा है जो करोडा कालूनी में हैं बड़े हिस्टोरिकर प्लेस है है आज मैं सारे भी और सको इसकी पूरी इस्टी बटाता हूं यह जगा पे और कहां पर पे हैं फिलापको बेक में इसका बोर्ड लगा वागा वह वह बेखाता हूं यह चेक करें यह मिया गुलामशा कलुड़ा कलुड़ा कालुणी में नियर सिटी गेट के बराबर में यह इसकी आप हिस्ट्री वगरा देख ले और यह इसका में जो है ना गेट बना हुआ है सारा इसका में गेट है अभी अंदर चलते हैं और अंदर इसकी आपको पूरी वीडियो बना के आपको मैं दिखाता हूँ और इसकी हिस्ट्री वगरा क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा यह आप चेक करें माशाला बहुत कदीमी है यह विए यह चेक कर रहा है इसका में गेट बना हुआ है आप अंदर का वीओ चेक करवाते हैं यह माशाला आप चेक करें इसका बार का अब कर दे ले सकते हैं है यह सामने रोड आरा है यह आप चेक कर सकाथностью कि पक्रिया मगरें खड़ी हुए यह इसका बाइर का लोक है यह आप चेक कर सकते हैं चारों से यह में गेट के यह बना हुआ है यह आप चेक कर सकते हैं विवर्ज यह इसकी बाइर का लोक है पूरा किले का अब देखें यह इसका बाइर का लोक है अंदर से मैंने आपको पूरी वीडियो बगरा देखा दी यह इसका बाइर का लोक है विवर्ज यह हम इसके बिल्कुल अंदर आ गये हैं और यह सामने माशारा आप चेक करें पूरी यह दर्गा की बिल्टिंग बनी हुए यह पूदेव अगेरा लगे हुए माशाला और यह साइड है अब इसकी असल में विवर्ज यह जो ना दर्गा का पूरा किला वगेरा बिल्कुल ठीक से बनाया था लेकिन हिद्राबाद में जो कुछ टाइम पेले इतनी बारिश यह आई थी अधसे जादा उसमें इसका पूरे चारों सेट का जो किला था वो भी टेमेज हो गया है पता चल जागया है इसके पूरी हिस्ट्री वगेर गया है वह विवर्ज से हर्ची शेयर करता हूँ अब भी हम थोड़ा दर्गा आगे चलते हैं आपको में दिखाता हूँ विवर्ज याप चेक कर सकते हैं कि लोगों ने ना घर किसे बनाए इसको मैं आपको करीब करके दिखाता हूँ यह चेक करें इसे घर बना के चाहते हैं अगर इनकी मननत पूरी हो जाती है नकि तो यहां मनत वगेर लेकर आते हैं या आपकी लेखे के देख सकते हूँ यह माशाल्ला विजू विजू करूं विजू वगवर करने की यह वो चीज है , वो भी बनी हुई है यह इस कहां देखो कि माशाललह कितनी प्यारी बनी होई है 16 के टैम प୉त सारे लोगों वicians up घाते हैं ज्यादा तर जोए न उर्दो स्पीकिंग लोग आते न वो इस चीज़ को बहुत ज्यादा करते हैं quarter of जबर प्यारी धर्गाव बनी हुई है, मैं आपको लिए थोड़ा सामने भी देखा था हूं कि यह कितनी पुरानी जो है ना कबरें बनी हुई है, यह व्यूज यह चेक करें, व्यूज यह चेक करें, अब लोग चेक करें, अंदर भी आपको व्यूज देखाता हूं, असाम अलेकम, यह यह हज़रत मियां गुलामशाह का लोड़ो, उसकी यह मजार बनी हुई है, और यह काशी की बनी हुई है, आप माशाला जास बे आइसका पूरा एफ्युज चेक करें, यह श चछत वगल्गर आप चेक कर लें, यह माशाला बहुत कदीमी है यह कुछ टाइम पे लेना मना थोड़ा पुरा ना था अभी माशाला इसको और काफ खाते वालों ने रिपियर वगएर इसको करके माशाला इसको बहुत प्यारा बना दिया है यह आप चेक करें माशाला बड़ा खुब्सूरा तोर प्यारा सा यह देखें यह माशाला यहां पुरान शरीव अगरव पड़ी हुए हैं काफी जो लोग आते हैं वो यहां पुरान शरीव अगरव पड़ते हैं यासिन शरीव अगरव पड़ते हैं यह आप चेक करें यह भी कोई इसकी भी दरगा है लेकिन इसका मुझे तना कंफर्म नहीं है अब यह आपको इसका बायर का पूरा लोग दिखा हो उसके बाद इसकी हिस्ट्री यह पे लोग कोंसी मनत लेकर आते हैं और कौन-कौन सी मनत हैं यह नोगों की पूरी बगए हगर होती है फिर यहां क्या चीज लिए और यह ना इसका बाहर का लोके यहां भी कुछ अंदर कुछ मजारे मागेर बनी हुई है लेकिन यहां मर्द जो नहीं जाते सिर्फ औरते ही जाती है यह आप इसका नीचे का भी देख ले माशालों यह जो पेड़ सामने लगा हुआ है यह तो जब से दरगा बनी थी तब का यह भी लगा हुआ है यह आप चेक कर सकते हैं अभी मैं जो ना आपको इसकी बेक साइड वारी पूरी लोक वगएर दिखाता हूं विवर्ज यह भी कुछ ना कपरें वगएर यह भी बनी हुई है इनकी मुझे इतनी हिस्टी का नहीं पता तो यहां हवा भी बहुत है आप किन आप समझने की कोशिश कर लेना और यह भी पुरानी जो है ना यह सारी कदीमी कब्रें वगएर बनी हुई है अभी और असन में किया था ना मैंने आपको पहले बताया कि यह पूरा किला ना कुछ टाइम बारिशों के पहले इसको पूरे को रिपियर किया था अभी आप चेक करें यह इसके लेफ्ट साइड है पूरी तरगा की अभी थोड़ा आगे चलते हैं वीवर्स आपको वो चेक करवाता हूं माशला यह बड़ा जबरस एक किसम का चारो साइड किला भी बना हुआ है और माशला इतनी जबरस तरगा भी हैं यहां पर लोग शाम को बहुत आते हैं क्योंकि मैं थोड़ा आया हूं दो बेर के टाइम आप वीवर्स की वज़ा से की जो मैं रिकार्डिंग करूं सबको बिल्कुल ठीक से एक एक चीज समझाओं क्योंकि शाम के टाइम आती है फैमिलियों वगर बहुत आती है तो अच्छा नहीं लगता कि फैमिलियो वज़ा से पूरा डेमेज हो गया है अच्छा विवर्स जो में जो इसका मनते वगर होती है वह आप सोच रहे होंगे कि छोटे छोटे घर जो है ना यह क्यों बने हुए तो आप पहले पहले यह छोटे आपको पूरे घर दिखाता हूं फिर मैं जो ना केमिरा को अपने फे कि यह चोटे-चोटे घर बनाते हैं उसके बाद यह मनत इनकी पूरी हो जाती है यह घर बनाने के बाद फिर यह कौन सी यहां मनत लेकर आते हैं अभी मैं आपको इसकी यह बेंक्याद। दिखा था हम व्योयर्स यह चेकर एंसकी पेग सट असर में इसको पूरा कलर वगैर सब कुछ हो गया था लेकिन यह बारिश हैं पूरी इसको दर्गा को चारो तरफ से डेमेज कर दिया है लेकिन यह जो अंदर है ना वो बिल्कुल दर्गा सही लगी पड़ी है यह आप देखोगे छोटे-छोटे घर जो है सारे बने हुए है विवर्ज याप चेक करें यह देखो सामने लोग कहा कहा तक बनाया है पूरा चारो साइड जो है ना किला बना हुआ है विवर्ज याप चेक कर सकते हैं थोड़ा आगे चलके दूसरी साइड भी है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ विवर्ज यह इसकी जो ना राइड साइड वाली है वो मिन्हें लेफ्ट आपको दिखाई थी यह राइड साइड है यह जे कर सकते हैं मैं पर एक थोड़ा तो पीछे होकर इसका पूरा आपको इसका लुक दिखाता हूँ उसके बाद आपको मैं इसकी हिस्ट्री बताता ह वीवर्स ये चेक कर सकते हैं इसके पूरा ये एक साइड इसकी पूरी बनी हुई है ये देखें माशाला हवा भी बहुत ज़्यादा है वीवर्स आप चेक कर सकते हैं यहाँ भी छोटे छोटे से घर वगेर बने हुए है यह आप ये चेक कर सकते हैं यह माशाला वह आपको मैंने तरख देखा है दा सामने आला वह बिलकुल कदीमी है और यह आप चेक कर सकते हैं यहां कुछ लोगों की कबरिया मगेर अभी बनी हुई है अच्छा वीवर्स अभी मैं जो ना के मेरा को करता हूं अपनी साइड और फिर मैं आपको बताता हूं देखा ही चोटे छोटे घर जो है यह यह इसलिक लोग बनाते हैं कि कोई एक जिसको अपना घर नहीं है फिर ये यह सारे जो हैं लोगों की वन्ड़ पूरी हो जाती है ना उसके मन्नतों के बाद वह यहां कौन से मनत लेकर आते हैं वह जह गुलाम्जा के जो मशिर मनत हैं उमज लोगों को गदमन 現ा पूरी हो जाती हैं फिर वह क्या करते हैं फिर वो यहां पारते बह इस हैं लोगों को भी खिलाते हैं कुट भी खाते हैं इसकी मनत नहीं और ट पर तो हवा में बहुत जाता है शायद आपको ना समझ में ना आजाए ना आए लेकिन इसकी एड्रेस आपको भी बताता हूं कि शिटीगर के बिलकुर पीछे आपको पीछे खालोडा कालोंगी है यह वहां पे इस्टोरिकल यह दरगा बनी होगी है बड़ी कदीमी और बड़ी प्य पूरी होने के बाद वो लेकर आते हैं आपको मैंने पूरा इसका देखा दिया अगर मुझे कोई चीज मिस हो गई हो तो अगर इसको ना लेज एस चीज की वो मुझे कमेट बोक में लाजमीं बता है अभी हवा भी इतनी लग रही थी आप देख रहे हो तो यह इतना जबर वीडियो बना के दिखाई आप उसमें भी देख सकते हैं कि इसके हिस्ट्री कौन सी है मिया गुलाम शाह का लोड़ो है इसका जो बेटा था सरफराज का लोड़ो उसने इसके मजार का बुन्याद रखा था उसने इसके मजार वगर बनवाई थी अपने वालेद साहब की सो आपने पूरी मेरी वीडियो देख ली तो अभी इसी वीडियो को यहीं करते हैं एंड सो प्लीज मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंड भी करें और सबसे दूसरी इंपोर्जन बात यह कि आप मेरे चैनल को लाज कि अपसे